हेलो एवरीवन, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Home Education में। तो डियर स्टूडेंट, आज हम इस वीडियो में बताएंगे नलिन विलोचन शर्मा जी का जीवन परिचय। उनका क्या है जीवन परिचय वह इस वीडियो में मिल जाएगा। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। तो चलिए हम देखते हैं उनके बारे में, उनके जीवन के बारे में, वो कहाँ का रहने वाले हैं, उनका जन्म कब हुआ था और उनका जो है मृत्यु कब हुआ था। इस वीडियो में जो है डिटेल इनके बारे में मिल जाएगा। तो चलिए देख लेते हैं। नलिन विलोचन शर्मा का जन्म 18 फरवरी 1916 ईस्वी में पटना के बदरघाट में हुआ था। उनका और उनका उपनाम नकेन था। उनके पिता का नाम रामावतार शर्मा था तथा माता का नाम रत्नावली शर्मा था। उनके माता का क्या नाम था? रत्नावली। वे जन्म जन्मान भोजपुरी भाषी थे। वह जन्म से क्या थे? भोजपुरी भाषी थे। वह भोजपुरी भाषा बोलते थे। नलिन विलोचन नेक और ईमानदार व्यक्ति थे। वो बहुत ही अच्छे व्यक्ति थे। उनकी स्कूली की पढ़ाई पटना का कॉलेजिएट स्कूल से हुई और पटना विश्वविद्यालय से उन्होंने संस्कृत और हिंदी में एमए किए। हरप्रसाद जैन कॉलेज आरा आरा रांची विश्वविद्यालय और और अंत में अंत में पटना विश्वविद्यालय में प्रधानाध्यापक रहे। प्रधानाध्यापक के साथ साथ उन्होंने अनेकों प्रकार के कहानियाँ और कविताएं भी लिखी हैं। उन्होंने एक बहुत ही अच्छा कहानी लिखा है, लिखी थी विष के दांत। विष के दांत जो है class -10th में आपको पढ़ने को मिलेगा। विष के दांत यह कहानी आज भी पढ़ पढ़कर दिल खुश हो जाता है। यह कहानी जो भी पढ़ता है उनका जो है दिल खुश हो जाता है। यह कहानी जो है बहुत अच्छा कहानी है, class -10th के बच्चे पढ़ते हैं। नलिन विलोचन शर्मा अपने भाइयों में से बड़े भाई थे। उस उस समय अपने घर के साथ साथ वे समाज के लिए बहुत कुछ कार्य किए किए हैं। उनकी कविताएं और कहानियां आज भी समाजों में पढ़ा और कहा जाता है। वह समाज में कभी कभी भी भेदभाव की भावना नहीं प्रकट करते हैं। वो समाज में एकता की भावना को प्रकट करते हैं और सलाह देते हैं, एकता रहने की सलाह देते हैं। और उनकी मृत्यु उनकी मृत्यु कब हुई थी?
उनकी मृत्यु 12 सितंबर उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में हुई थी। I hope ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो हमारे चैनल को लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। फिर मिलता है अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहे। Thank you for watching my video.